Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। आज सुनते हैं एक छोटी सी आत्मकथा। किसकी? अरे भाई उसी की जिस पर पूरे दिन भर पूरी रात भी यातायात चलती रहती है। Bus, rickshaw, truck, cycle, car, इतना ही नहीं हम सब इंसान भी। हम्म, मुझे पता है आप समझ गए हैं। मैं बात कर रही हूँ सड़क की। शीर्षक है मैं सड़क हूँ। वाचन Asawari Doshi. इस छोटी सी आत्मकथा के लिए मैं आभारी हूँ e-initiative by Maharashtra State Bureau of Textbook Production and Curriculum Research, Pune. मैं सड़क हूँ, सब मुझ पर चलते हैं। आदमी, रिक्शा, बस, साइकिल सभी मुझ पर इधर से उधर आते जाते हैं। बालक, जवान, बूढ़े सभी के काम आती हूँ। मैं घर और विद्यालय के बीच सेतु हूँ। लोग मेरे किनारे मकान बना लेते हैं। सामान बेचने वाले भी मेरे दोनों ओर दुकानें लगाते हैं। चौराहे पर पुलिस का सिपाही वर्दी पहने खड़ा होता है। वो यातायात को अनुशासित रखता है। रास्ता बदलने के लिए कई बार लोगों को मुड़ना पड़ता है, पर इसमें मेरा दोष तो नहीं है ना। मैं तो सदा सीधी चलने के लिए तैयार हूँ। लोग अपनी जरूरत से कभी मुझे टेढ़ी, नीची और ऊंची बना देते हैं। मेरा आरंभिक स्वरूप कच्चा था। उस पर बैलगाड़ी, तांगा, ऊंट गाड़ी जैसे वाहन चलते थे। फिर कोलतार डालकर पक्की सड़कें बनने लगी। आजकल नई तकनीक आ गई है। इस तकनीक में मुझे सीमेंट से बनाने लगे हैं। अपना ये नया रूप बहुत अच्छा लगता है। दुख उस समय होता है जब लोग गंदा कर देते हैं। लोग पान खाते हैं, बिना सोचे समझे जहां जी में आया मुझ पर थूक देते हैं। थू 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 थू। लोग जगह जगह मुझे खोद कर गड्ढे बना देते हैं। इससे मेरे शरीर पर बहुत से घाव हो जाते हैं। गड्ढों के कारण अनेक दुर्घटनाएं होती है, फिर भी न जाने लोग ऐसा क्यों करते हैं। मैं सदा साफ सुथरी रहना चाहती हूँ, सबको रास्ता दिखाना चाहती हूँ। मेरे कारण देश में दूर दूर रहने वाले लोग एक दूसरे से आसानी से मिल पाते हैं। मैं जहाँ जाती हूँ वो परिसर विकसित हो जाता है। मैं चाहती हूँ कि हर गांव को एक दूसरे से जोड़ूं, लोगों में मेलजोल बढ़ाऊं, पूरे देश में खुशहाली लाऊं। विश्वास है कि एक दिन मेरी इच्छा निश्चित ही पूरी होगी।
आप सुन रहे थे छोटी सी एक आत्मकथा थी ये, मैं सड़क हूँ। वाचन Asawari Doshi, books that speak पर। आप अगर booksthatspeak को सपोर्ट करना चाहते हैं तो support dot books that speak dot com पर ज़रूर आइएगा। धन्यवाद।